Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर ये influencer Marketing क्या होती है। Digital marketing में इस वर्ड को आपने कई बार सुना होगा कि influencer Marketing. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे influencer Marketing क्या होती है, बेसिक्स हम लोग समझेंगे, क्योंकि मैं फिर से आपको याद दिला दूं, ये जो वीडियो आप देख रहे हो ये हमारे Digital Marketing बेसिक्स वाली जो playlist है उसके अंदर ये वीडियो है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about what is influencer marketing. अब इसको इस तरीके से हम समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमें कोई कंपनी है, राइट, कोई एक कंपनी है, हम हम मान लेते हैं we are company X, right, और हमारे पास एक ईमेल marketing का टूल है। अब इस ईमेल marketing के टूल को हमें बेचना है, इसके सब्सक्रिप्शन को हमें बेचना है। तो हम क्या करेंगे, हम एक कोई पर्टिकुलर ऑडियंस सेलेक्ट करेंगे, इस बात की स्टडी करेंगे कि इस पर्टिकुलर जो हमारा ये ईमेल marketing टूल है इसको कौन सी ऑडियंस खरीद सकती है, कौन सी ऑडियंस इसका सब्सक्रिप्शन ले सकती है, उस ऑडियंस की स्टडी करेंगे और उस ऑडियंस को या हम क्या कर सकते हैं, हम उस ऑडियंस को एड्स दिखाने शुरू कर देंगे, राइट। उस ऑडियंस को हम एड्स दिखाने शुरू कर देंगे, उस ऑडियंस को हम पेड एड्स दिखाने शुरू कर देंगे। हो सकता है हम Facebook यूज करें, हो सकता है हम गूगल एड्स यूज करें। ये ये हमारा जनरल तरीका है कि अगर हमें अपने ईमेल marketing टूल को बेचना है तो हम इस तरीके से बेचेंगे। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका यह है कि हम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को लेते हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से कांटेक्ट करते हैं। अभी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं कौन, तो देखो, हमें अपनी निश के, अपने जो हमारा प्रोडक्ट है, यहां पर हमने प्रोडक्ट का एग्जांपल लिया तो वो प्रोडक्ट भी हो सकता है या वो कोई सर्विस भी हो सकती है। तो हमें हमारे प्रोडक्ट के और सर्विस के जो रेलेवेंट है वो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स पिक करने हैं। अब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स क्या होते हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स वो हैं जिनके अपने कुछ फॉलोअर्स हैं, राइट, कुछ अपने जेन्युइन फॉलोअर्स हैं, कुछ अपने लॉयल फॉलोअर्स हैं, और ये आपका जो प्रोडक्ट है और आपकी जो निश है उससे ये लोग रिलेवेंट होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, हमने किसी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को लिया, who is mister Y, right, ये एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है और इनके पास 5000 या 50,000 मान लेते हैं, इनके पास 50,000 फॉलोअर्स हैं Instagram के ऊपर। अब ये भी ईमेल marketing पे बात करते हैं, राइट, ये ईमेल marketing के ट्रेनर भी हो सकते हैं, हम ये भी समझ सकते हैं कि ईमेल marketing के ट्रेनर हैं, या ये वो कोई कंपनी रन कर सकते हैं जो ईमेल marketing की सर्विसेज प्रोवाइड करती है। तो डेफिनेटली इनसे जो ये लोग 50,000 लोग कनेक्टेड हैं वो लोग ईमेल marketing में भी इंटरेस्ट रखते होंगे। तो अगर हम एज अ कंपनी अपना प्रोडक्ट लेकर सीधे इनके पास जाएं कि भाई देखो हमारे पास ये एक ईमेल marketing का टूल है और आपके पास ईमेल marketing से रिलेटेड बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, मतलब उस टाइप के फॉलोअर्स हैं जो ईमेल marketing में इंटरेस्ट रखते हैं, तो अगर आप हमारे प्रोडक्ट को अगर आप हमारे प्रोडक्ट को अपनी ऑडियंस के सामने लेकर आएंगे और आपके थ्रू अगर हमारी ऑडियंस, मतलब हमारे प्रोडक्ट को आपके थ्रू अगर आपकी ऑडियंस खरीदती है तो डेफिनेटली हम आपको कुछ अमाउंट देंगे, राइट। तो अब ये दो तीन तरीके से हो सकता है। It is basically on the mutual understanding कि किस तरीके से होता है। एक तरीका तो ये है कि भाई आप डायरेक्ट इनसे कुछ अमाउंट के ऊपर, कुछ एक्स अमाउंट के ऊपर आप इनसे टाई अप कर ले कि भाई ठीक है, आप केवल जो है ना ये एक पोस्ट है या दो, दो पोस्ट है या एक वीडियो है, या आप हमारे टूल के बारे में, हमारे प्रोडक्ट या हमारे सर्विस के बारे में बना के आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर डाल दो। या तो एक तरीका हो गया हम आपको एक्स अमाउंट दे देंगे। दूसरा तरीका ये हो गया कि भाई ठीक है, ये आप डालते हो, इसके ऊपर भी हम आपको एक्स अमाउंट देंगे, और अगर वहां से, क्योंकि हम ट्रैकिंग भी कर सकते हैं, राइट, जो हम लिंक वगैरह इनको देंगे उसके थ्रू हम ट्रैकिंग भी कर सकते हैं, तो अगर आपके लिंक से कोई परचेज भी करता है तो उस पर हम कुछ आपको एडिशनल जो है कमीशन प्रोवाइड कर देंगे या कोई एडिशनल हम परसेंटेज रख सकते हैं। तो ये तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के ऊपर होता है, या जो म्यूचुअल दोनों के बीच में जो भी म्यूचुअल कमिटमेंट्स होते हैं उसके बेसिस पे होता है कि ये किस तरीके से होगा। मोटे मोटे तौर पे इन्फ्लुएंसर्स मार्केटिंग होती क्या है, influencer Marketing क्या होती है, तो बेसिकली जो सोशल मीडिया के ऊपर इन्फ्लुएंसर है या किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर जो इन्फ्लुएंसर है उसकी अपनी कोई लॉयल ऑडियंस होती है, उस लॉयल ऑडियंस के ऊपर उस इन्फ्लुएंसर का एक इन्फ्लुएंस होता है। यानी अगर वो कोई प्रोडक्ट रिकमेंड करता है, इन्फ्लुएंसर्स कभी भी कोई प्रोडक्ट जो है वो सेल नहीं करते। आप इसको इस तरीके से समझिए, जो इन्फ्लुएंसर्स की साइकोलॉजी है वो उस प्रोडक्ट को सेल करने की नहीं होती है, बिकॉज उस उनके फॉलोवर जो है वो उस इन्फ्लुएंसर के ऊपर ट्रस्ट करते हैं, तो वो क्या करता है, वो बेसिकली प्रोडक्ट्स को या सर्विसेज को रिकमेंड करता है कि भाई मैं इस प्रोडक्ट को यूज कर रहा हूं तो मैं उस प्रोडक्ट को आपको रिकमेंड कर रहा हूं, ये अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छी सर्विस है, मैं इसको आपको रिकमेंड कर रहा हूं, राइट। तो बात आपको समझ में आई। तो ये ट्रेंड है ये, राइट, आज के टाइम में बहुत ज्यादा फेमस है। आप क्या कर सकते हैं, आपका अगर कोई टूल है या आपका कोई अगर सर्विस है, आपकी कोई अगर कंपनी है, तो उसका प्रमोशन अगर आपको करना है तो आप अपनी निश के अलग अलग इन्फ्लुएंसर से कांटेक्ट कर सकते हैं, अलग अलग इन्फ्लुएंसर्स के साथ टाई अप कर सकते हैं और उनके साथ मिलकर आप जो है अपना influencer Marketing का कैंपेन रन कर सकते हैं, right. This all is about influencer marketing campaigns. तो बात आपको समझ में आ गई। अभी आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि Digital Marketing में ये जो टर्म यूज होता है influencer Marketing, ये ये होता क्या है। अब जैसे मैंने यहाँ Instagram के ऊपर बात करी, अब इन्फ्लुएंसर कहीं भी हो सकता है, यूट्यूब के ऊपर किसी के अच्छे फॉलोअर्स हैं, राइट, उसको फॉलो करते हैं, उनके वीडियोस के ऊपर एंगेजमेंट है, तो ब्रांड्स उनसे भी जो है टच कर सकती है, ब्रांड्स उनके पास भी आ सकती हैं। Fine, this is basically influencer marketing. अगर हम टिकटॉक की बात करें तो टिकटॉक के ऊपर अगर किसी के पास बहुत ज्यादा फॉलोअर्स हैं तो बहुत सारी जो फैशन वगैरह से रिलेटेड ब्रांड्स हैं, राइट, वो टिकटॉकर से कॉन्टेक्ट कर सकती है। तो this is basically influencer marketing. इसका प्लेटफॉर्म से कोई लेना देना नहीं है, राइट। किसी भी प्लेटफॉर्म पर अगर आपके पास फॉलोअर्स हैं तो ये वहां पर Influencer Marketing हो सकती है, ब्रांड्स आपके टच में आ सकते हैं, कंपनीज आपके टच में आ सकती हैं। This is basically influencer marketing. तो अगर हम इन्फ्लुएंसर के एंड पे बात करें तो भी विन विन सिचुएशन है। उसके पास कुछ फॉलोअर्स हैं तो वहां से अर्निंग कर रहा है, बेसिकली वो अपनी ऑडियंस के थ्रू मोनिटाइज कर रहा है, अपनी ऑडियंस को मोनिटाइज कर रहा है और कुछ अर्निंग कर रहा है। अगर हम एडवर्टाइजर के एंड से बात करें, एडवर्टाइजर के एंड से बात करें जिसकी जिसका प्रो-, कोई प्रोडक्ट या सर्विस थी, तो उसकी साइड से भी विन विन सिचुएशन है। उसको बहुत ज्यादा जो है एनालिसिस नहीं करनी है, राइट, बहुत ज्यादा एनालिसिस नहीं करनी है, बहुत ज्यादा टीम उसको नहीं बिठानी की है, एड्स रन करने हैं, सारी चीजें करनी है सीधे उसको। लेकिन एक चीज के ऊपर उसको ध्यान देना पड़ेगा कि उसको अपनी ऑडियंस के बारे में पता होना चाहिए कि इस टाइप के प्रोडक्ट की, इस टाइप के प्रोडक्ट की ऑडियंस है कैसी, कौन ऑडियंस है, उसकी डेमोग्राफिक्स क्या है, वो ऑडियंस की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। जब उसे इस चीज के बारे में पता होता है तब फिर वो इन्फ्लुएंसर की ऑडियंस को जो है अच्छी तरीके से समझ जाता है कि भाई ये जो मैं ऑडियंस चाह रहा था वो इस इन्फ्लुएंसर के पास है भी या नहीं भी है। और भी बहुत सारी चीजें होती है जो हमें देखनी होती है कि भाई इन्फ्लुएंसर, अ, की जो ऑडियंस है वो इंगेज कर रही है, राइट, डेड ऑडियंस तो नहीं है जो इंगेज ही नहीं कर रही है, भले ऑडियंस हो एक लाख की और इंगेजमेंट बिल्कुल नहीं है। वहीं पर एक दूसरा इन्फ्लुएंसर है जिसके पास पच्चीस हजार तीस हजार की ऑडियंस है बट इंगेजमेंट बहुत ज्यादा है, वो कोई पोस्ट डालता है तो लोग उसके ऊपर रिएक्शन देते हैं, अगर वो कोई चीज रिकमेंड करता है तो लोग उसके ऊपर एक्शन लेते हैं, राइट, बात समझ रहे हैं आप, राइट। तो गाइज ये, ये होती है हमारी बेसिकली influencer Marketing. थोड़ी सी और बात करते हैं हम लोग influencer Marketing के बाद में। It's not only about celebrities. पहले क्या था कि influencer marketing was limited to celebrities only, but ऐसा नहीं है, बहुत सारी जो ब्रांड्स हैं वो अब छोटे इन्फ्लुएंसर्स को, माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स को भी अपॉर्चुनिटी दे रही हैं जिनका अपनी निश में अपनी ऑडियंस, अ, के ऊपर एक इन्फ्लुएंस होता है। वो उनको, अ, कोई अगर प्रोडक्ट या सर्विस रिकमेंड करते हैं तो उनकी ऑडियंस बेसिकली उसको पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करती है अपने इन्फ्लुएंसर के लिए, राइट, अपने इन्फ्लुएंसर के, अ, ऊपर पॉजिटिवली रिस्पॉन्स करती है, उनके प्रोडक्ट या सर्विस को लेती है जो भी वो रिकमेंड करते हैं। तो बेसिकली बहुत सारी ब्रांड्स हैं जो अब मा-, माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स को भी बेसिकली मौका दे रही हैं। अब ये थोड़ी सी स्ट्रेटजी की अगर हम बात करें कि Influencer Marketing की स्ट्रेटजी होती क्या है, तो पहली चीज ये है कि नोइंग योर ऑडियंस कैरेक्टरिस्टिक्स। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो मेरी ऑडियंस है उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है। अगर मेरा कोई प्रोडक्ट है, कोई मेरी सर्विस है, तो मेरे को अपनी ऑडियंस के बारे में पता होना चाहिए कि मेरे प्रोडक्ट या सर्विस को लेने वाली ऑडियंस किस तरीके की होगी। मुझे भी पता होना चाहिए एड एडवर्टाइजर, मैं दोनों ही रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूं आपसे। एक साइड एडवर्टाइजर है जो बेसिकली Influencer Marketing करवाना चाहता है और दूसरी साइड इन्फ्लुएंसर है, तो इन्फ्लुएंसर को भी पता होना चाहिए कि उसकी ऑडियंस को क्या पसंद है। ऐसा नहीं केवल एडवर्टाइजर को पता होना चाहिए कि मेरे पास अगर ये प्रोडक्ट है, ये सर्विस है, तो इसको इस टाइप की ऑडियंस लेगी, लेकिन उसके साथ साथ इन्फ्लुएंसर को भी पता होना चाहिए कि मेरे पास अगर इतनी ऑडियंस है तो इनमें से मेरी ऑडियंस को क्या चाहिए होता है, राइट, या मेरी ऑडियंस की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, मेरी ऑडियंस की डेमोग्राफिक्स क्या है, मेरी ऑडियंस किस चीज में इंटरेस्ट रखती, ये सारी चीजें इन्फ्लुएंसर को भी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट चीज is influencer identification and selection. तो एडवर्टाइजर क्या करता है, उसको अपने, अ, जो है ऑडियंस की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पता चल जाता है, उसके बाद वो इन्फ्लुएंसर्स ढूंढना शुरू करता है। अब, अब क्या है, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी है, राइट, मार्केट में जबकि भी अपॉर्चुनिटी होती है, नए नए प्रोडक्ट्स बन के आ जाते हैं, तो Influencer Marketing एक अपॉर्चुनिटी की तरह थी, इसको बहुत से जो प्लेटफॉर्म्स है उन्होंने यूटिलाइज किया, उन्होंने एक प्लेटफॉर्म एज अ मीडियम बना दिया, राइट, एज अ मीडियम बना दिया। तो यहाँ पर इन्फ्लुएंसर्स जो हैं, हम इसको इस तरीके से मान सकते हैं कि इन्फ्लुएंसर्स इस प्लेटफॉर्म के ऊपर वेबसाइट मान लें, बहुत सिंपल लैंग्वेज में कि वेबसाइट्स बना दी और इन्फ्लुएंसर्स क्या कर सकते हैं, इस प्लेटफॉर्म के ऊपर रजिस्टर कर सकते हैं अपनी पूरी इंफॉर्मेशन के साथ, अपने अमाउंट के साथ कि भाई भाई इतना रुपए लूंगा, मेरे पास इतने फॉलोअर्स हैं, इनमें इस तरीके का इंगेजमेंट है, मैंने इन इन ब्रांड्स के साथ पहले कोलेबोरेशन किया है। और उसके बाद एडवर्टाइजर आएगा तो डायरेक्टली वो यहाँ पर इन्फ्लुएंसर से कॉन्टेक्ट कर सकता है और उसके उसकी ऑडियंस के सामने अपने प्रोडक्ट या सर्विस को दिखा सकता है। जिस भी तरीके से दोनों में जो भी जो भी जिस भी तरीके से जो हम कहें कि कमिटमेंट्स हो या जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज अगर कुछ होनी है तो लीगल फॉर्मेलिटीज हो, but there are platforms, right. जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि there are platform which basically acts as a mediator between the advertiser and the individual influencer. Then content and support to influencer. देखो ये भी ध्यान रखना पड़ता है हमें कि हम इन्फ्लुएंसर को जो है कुछ कंटेंट प्रोवाइड करें। जैसे अगर हमारे प्रोडक्ट के बारे में कोई वीडियो, मैंने एग्जांपल तो लिया था शुरुआत में ईमेल marketing का, तो अगर हमारे पास ईमेल marketing का कोई टूल है, ईमेल marketing का कोई प्रोडक्ट है, तो उससे रिलेटेड अगर हमने कोई वीडियो बनाया हुआ है, टूल का कोई डेमो वीडियो बनाया हुआ है, कोई टेस्टिमोनियल्स है हमारे पास, कोई ग्राफिक्स है, राइट, जो एसेट्स हैं बेसिकली, जो हमारे एडवर्टाइजिंग एसेट्स हैं, तो वो अगर हमारे पास है तो उनका और कंटेंट है, अगर हमारे पास ब्लॉग पोस्ट है, आर्टिकल है, तो उन सबका सपोर्ट भी हमें इन्फ्लुएंसर को देना पड़ता है एज एडवर्टाइजर, राइट, तो ये भी हमें देना पड़ता है। देन मॉनिटर एनालिसिस, इसे भी हमें देखना होगा कि हम मॉनिटर कर सकते हैं कि नहीं उस चीज को, मतलब कि इन्फ्लुएंसर के ऊपर, या देखो ये जब हम Influencer Marketing करते हैं तो it's not only about the single influencer, ऐसा नहीं कि केवल हम एक ही इन्फ्लुएंसर के ऊपर जाते हैं, राइट। कंपनीज क्या करती है, मल्टीपल मल्टीपल इन्फ्लुएंसर्स को टच करती हैं, तो मल्टीपल मल्टीपल इन्फ्लुएंसर्स को आ, के, के साथ वो कॉन्टेक्ट करती हैं या कॉन्ट्रैक्ट करती हैं और फिर उन उनके थ्रू अपने ब्रांड को प्रमोट करती हैं। तो इन सारी चीजों को आपको सेंट्रलाइज करके इनकी एनालिसिस भी करनी है, राइट। जो डेटा आ रही है अलग अलग जगह से, कहीं कोई इन्फ्लुएंसर एक्स है, मिस्टर एक्स है, वो किस तरीके से हमारे प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हैं, कोई वाई है वो किस तरीके से प्रमोट कर रहे हैं, किसमें जो है हमारी कॉस्ट कम आ रही है, किसमें हमारी कॉस्ट ज्यादा आ रही है। तो this all is basically also the game of numbers analysis and monitoring, right. तो गाइज अभी आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये Influencer Marketing क्या होती है और ये किस तरीके से काम करती है। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then गुड बाय।